Hello guys and welcome back इस वीडियो से हम लोग सुरुवात कर रहे हैं हमारे एक नए मॉडूल की जिसमें हम लोग समझने वाले हैं कि react.js application में हम किसी भी http request को कैसे handle कर सकता है http request हो या चाहिए https request हो दोनों एक ही type की request होगी बस उसमें secure और unsecure का एक छोटा से difference होगा इस सीज से मैं आपको ये clear करना जाता हूँ just कि http request का मनलब ये नहीं कि आप https request को handle नहीं कर पाएंगे मैं in short ये कहना चाहता हूँ कि हम लोग कोई भी network request handle कर पाएंगे हमारे इस module के अंदर तो चलिए समझता है कि http request या exec request actually होती क्या है फिर next video से हम लोग उसको कैसे handle करना है ये समझेंगे तो guys सबसे पहले हम लोग समझ लेता है कि हम लोग काम कर रहे है हमारे react.js के application पर react.js का ये जो आपका application है ये किस चीज के लिए काम आता है ये आपका काम आता है front end के लिए तो हम लोग front end में जब काम करते है तब हम लोग एकसर काम करते है किस पर static data पर अब static data से आप एक static website बना सकते हो डाइनमिक तो बना नहीं सकते है डाइनमिक website बनाने के लिए आपको क्या चाहिए आपको चाहिए एक backend ओके तो ये हमारे दिमाग में clear होना चाहिए एक static website होती है और एक डाइनमिक website होती है और डाइनमिक website के लिए आपको एक backend चाहिए अब react.js जो है वो खुद कभी भी backend से configure नहीं हो सकता है backend से communicate नहीं कर सकता because react.js front end technology ये front end के लिए बनाया गया है backend से communicate करने के लिए हो सकता है backend PHP में बना हो हो सकता backend जो है वो node.js में बना हो हो सकता backend django में बना हो हो किसी पी चीज में बना हो हो सकता है जावा में बना हो हो backend किसी पी अलग technology में हो सकता है but react.js जो है उनसे direct communicate नहीं कर सकता तो react.js को क्या करना पड़ता है react.js को APIs हिट करनी पड़ती है APIs क्या होती है APIs है application programming interfaces इसमें क्या होता है तो जो backend होता है backend क्या करता है आपको एक link बना के देता है एक URL बना के देता है और यह जो URL है वो किसी particular data set को represent करती है और उसमें आप कुछ इस type की operations कर सकते हो crude operations crude में जो सबसे पहला आपका आता है create then होता आपका read और फिर update update करना ओके यानि data को update करना update के बाद जो आपका operation आता है वो होता है delete तो ठीक है यह सारे operations होता है crude operations आप कर सकते हो अब react.js में अगर आपको crude operations करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा backend की मतल लेनी पड़ेगी बट react.js directly तो backend से communicate नहीं कर सकता तो इस case में जो role होता है वो किसका होता है API को होता है API कुछ इस तरीके से backend को react.js से यानि हमारे frontend से connect करती है और API क्या होती है कुछ URLs होती है वो URLs में भी अलग-अलग method से hit की जा सकती होती है जैसे कि get method से hit की जा सकती है post method से hit की जा सकती है patch method से hit की जा सकती है put method से hit की जा सकती है और delete method से hit की जा सकती है तो यह अलग-अलग method से hit की जाना वाली जो हमारी request होती है अब यह जो request है वो आपको क्या करती है एक URL को access देती है जिस URL से आप क्या करते हो backend से communicate कर सकते हो तो यह हमारा HTTP request होती है अब इसक समझने के लिए जस्ट आपको क्या इमैजिन करना है आपको इमैजिन करना एक यह intermediate जो कि क्या है आपकी API यह यह आपका front end है और as it is यह क्या आपका यह आपका back end है अब यहां पर जो आप request कर रहे हूं वो क्या है HTTP और में भी Ajax request है, Ajax जो आपने basic web development के course में already सीख रखा होगा, आपने JavaScript में implement भी किया होगा, Ajax is asynchronous JavaScript and XML, आपको जब page पर data represent करना हो, but PHP जैसे technology में आपको क्या करना पड़ता था, page refresh करवाना पड़ता था, और जाके data लेकर आना पड़ता था, but Ajax आपका वो काम आसान कर देता ह क्या आता है, but page refresh नहीं करना पड़ता, so guys यह होती है, HTTP या Ajax request कि आपका front end है, यहनि react.js क्या करता है, API को URL को hit करता है, URL जो है, वो backend पर किसी particular data को represent करती है, उस data में आप crude operations करते हो, जो मैं आपको अल्रड़ी बता चुका हूँ, तो जब भी आप यहां से क्या करते हो, एक request करते हो, तो यह request API किसके पास लेके जाती है, backend के पास, जब backend उस request के according फुल्फिल कर देता है, तो वो एक response बेजता है, तो वो क्या करता है, एक response बेजता है, और वो response कहा पहला आता है, front end पर, तो backend में हमारी कौन से technology होगी, react जैस, और backend में कोई भी technology हो सकती है, जो भी आप लेके आएंगे, बट उधर हमको पता नहीं होगा, कि backend में कौन से technology है, बट हमें उस technology से कोई मतलब भी नहीं है, हमें तो सिर्फ front end पर data लेके आना है, और वो जो data है, वो किस format में आता है, अक्सर, JSON format में आता है, JavaScript Object Notation, और वो कौन लेके आती है, API लेके आती है, तो guys, यही simple सा funda है, HTTP या Ajax request का, आपको simply क्या करना होता है, यह Ajax request हिट करनी होती है, और हिट करके data लेके आना होता है, अब JavaScript में अगर आप इसको implement करते हो, code JavaScript में, तो आपके पास JavaScript की अपनी एक library, अपनी APIs होती है, बट हम लोग इस module में जो library पढ़ने वाले है, वो हमारी Xios, Xios एक JavaScript की library, independent library, react.js के साथ compatible नहीं, सभी के साथ compatible है, react.js के साथ भी है, और बाकी सभी के साथ भी है, तो यह Xios नाम की library हम लोग पढ़ने वाले है, because अगर आप JavaScript की API, जो code JavaScript की API, XML request, अगर उसको use करते हो, तो HTTP XML request, अगर आप उसको use करते हो, तो आपको काफी सारी configurations करनी पढ़ती है तो Xios में वो configurations जो है, वो predefined होती है, हम लोग क्या करने वाले है, HTTP या Ajax request को handle करने के लिए, Xios नाम की package का use करने वाले है, और simple सा आपकी दिमाग में clear होना चाहिए, अगर आपने आज से पहले कभी भी APIs का नाम नहीं सुना है, APIs are just intermediate between front end and back end, front end और back end के बीच में क्या होती है एक intermediate होती है, जो data exchange करवाने का काम करती है, because front end technology सीधा जाकर back end technology से communicate नहीं कर सकती है, so I've got this concept आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा और इसी concept पर हम लोग next videos में बात करने वाले हैं, कि किस तरीके से हम लोग APIs हीट करेंगे, किस तरीके से अलग-अलग type की request हम लोग हीट कर that's it for this video thank you so much